इसमें ईरान हमारी पूरी मदद करेगा। हम लोग को तालिबान पर कई ओर से प्रेशर बनाना चाहिए, खास करके इनके हथियारों के थ्रू। देखिए, इनकी सबसे बड़ी ताकत इनका हथियार है, इसी को कमजोरी बना देना चाहिए। इनके पास अपनी कोई बड़ी फैक्ट्री नहीं है जहां से ये हथियार लेते हैं, ये बाहर से इंपोर्ट कर लेते हैं इधर उधर काला मार्केट से। हमें वो मार्केट में घुस जाना है। ये बंदूक की जो गोली होती है, ये कारतूस होता है, ये गोली नहीं होती, इसमें बारूद भरा होता है, असली शरीर के अंदर यही घुसता है। ये क्या होता है, अब यहाँ ध्यान देंगे, जब बंदूक पे यहाँ ट्रिगर दबता है तो ये ब्लास्ट होता है, ब्लास्ट होने के बाद ये बारूद निकलता है तो ये इसको ढकेल देता है। अब यहाँ देखिए, ये सब बारूद है, यहाँ पर यही ऊपर वाला जो नोक है इसी से निकलता है। तो अगर इस बंदूक में, इस गोली में अंदर से यहाँ पर एक मेटल का प्लेट वेल्डिंग करके जोड़ दिया जाए, और अगर जैसे वेल्डिंग करके यहाँ मेटल का प्लेट जोड़ देंगे और इसमें बंदूक तब फायर करेगा धड़ाम से ना, तो ये ब्लास्ट होके यहीं भड़क जाएगा, ये आगे नहीं निकल पाएगा, क्योंकि इसको निकलने का रास्ता ही बंद कर दिया है। तो ऐसी बंदूक की गोली को जब आप कभी फायर करते हैं तो बंदूक में ही फट जाती है और चलाने वाला ही मर जाता है। तो हम ये नहीं करें कि सारी गोलियां ऐसा ही भर दो, लेकिन 10-15 परसेंट ऐसी गोलियां ब्लैक मार्केट में सप्लाई कर दो। अब इन ससुरों को कैसे पता करेंगे उसको फोड़ के कि ये असली है कि नकली। अब ऐसे बंदूक की गोली लेके चलोगे ससुरे, धर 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 मारो मारो धर धर धर, पता चला वही में दस गो गोली मारे, एगो खराब का आ गया, मारे धड़ाम से फट जाएंगे, आदमी भी गया।